Internet padhai पर कंप्लीट कोर्स बिल्कुल फ्री और सबसे पहले पाने के लिए इंटरनेट पढ़ाई को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें।
Internet Padhai dot com पर एक बार फिर से आपका स्वागत है। अब रिलेट उससे रिलेटेड एग्जाम करते हैं, एग्जाम्पल करते हैं x की पावर n से। आपने पढ़ा था कि x की power n d y by d x of x की पावर n क्या होता है, n x की पावर n minus one. क्या होता है, n x की पावर n minus one. उससे रिलेटेड कुछ एग्जाम्पल करते हैं। जैसे आपको दे रखा है, पहले लिख लेते हैं अपने कि d y by d x of x की power n is equal to क्या होता है, n x की पावर n minus one. पढ़ चुके हैं, यस और नॉट. और मैंने आपको लिमिट चेक लिमिट सॉरी उसमें डेरिवेटिव ऑफ ए फंक्शन वाले पार्ट में आपको इसका प्रूफ भी मैंने समझा दिया। अगर आप वहाँ इसका प्रूफ देखना चाहो तो डेरिवेटिव ऑफ ए फंक्शन उसमें आपको इसका प्रूफ मिल जाएगा। बेसिकली प्रूफ कोई नहीं पूछता, आपको एज ए स्टैंडर्ड रिजल्ट याद रखना है इसको डायरेक्टली, क्योंकि हम एग्जाम्पल में डायरेक्ट इसको यूज करते हैं कि d y by d x of x की पावर n is equal to होता है एन एक्स की पावर n minus one. चलिए एग्जाम्पल ले लेते हैं। जैसे आपको दे रखा है d y by d x of x की पावर टेन और एक दे रखा आपको d y by d x of x की पावर नाइन्टी नाइन और एक दे रखा आपको d y by d x of x की पावर x की पावर ट्वेंटी थ्री और d y by d x आपको दे रखा है वन अपॉन एक्स की पावर वन अपॉन एक्स की पावर नाइन्टी नाइन। ये कुछ क्वेश्चन करते हैं। सबसे पहले इसकी बात करते हैं, d y by d x of ten x, x की पावर टेन एक्स। तो ये क्या हुआ, एन एक्स की पावर एन माइनस वन। आपको d y by d x x की पावर एन और एन की वैल्यू आपको कितनी दे रखी है, तो सॉल्यूशन फर्स्ट का किस प्रकार होगा, सॉल्यूशन सॉल्यूशन फर्स्ट का किस प्रकार होगा, देखिए ध्यान से। D y by d x of x की पावर एन इक्वल होता है एन एक्स की power n minus one, n x की power n minus one, yes और नॉट. तो आपके पास एन की वैल्यू यहाँ आपको दिख रही होगी, कितनी दे रखी है, टेन दे रखी है। एक्स की वैल्यू कितनी दे रखी है, टेन दे रखी है, यस यस और not, ten दे रखी है। तो आप इसका सॉल्यूशन कैसे करोगे, d y by d x x की पावर टेन, तो d y by d x x की पावर टेन इक्वल टू कितना आया, एन।
n, n कितना टेन, तो टेन एक्स की power ten minus one, ten minus one क्यों, एन माइनस वन, और एन की वैल्यू आपको दिख रही होगी कितनी दे रखी है, टेन दे रखी है, तो टेन माइनस वन ये है आपका टेन एक्स, एक्स की पावर नाइन। अगर आप एग्जाम्पल करोगे तो बहुत ईजी लगेगा इस कि ये डायरेक्ट याद करोगे और पाँच सात इससे रिलेटेड अगर एग्जाम्पल करते हो तो बहुत इजी है, बहुत इजी है। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल करते हैं। आपको दे रखा है जैसे d y by d x of x की पावर नाइन्टी नाइन, ये कैलकुलेट करना है आपको कि d y by d x of x की पावर नाइन्टी नाइन। तो सेकंड का सोल्यूशन कैसे होगा, देखिए d y by d x of x की पावर नाइन्टी नाइन, बोले हाँ सर हमें तो वैल्यू दिख रही है, एक्स एन की वैल्यू दिख रही है नाइन्टी नाइन दे रखी है, कितनी दे रखी है नाइन्टी नाइन, एक्स की पावर एन, एक्स की पावर एन, और एन यहाँ कितना दे रखा है नाइन्टी नाइन, तो ये कैसे होगा, एन एन यानी नाइन्टी नाइन और n minus one, n minus one, तो x की power ninety nine minus one, yes और नो, नाइन्टी नाइन माइनस वन क्यों, एन माइनस वन होता है और एन की वैल्यू आपको कितनी दे रखी है नाइन्टी नाइन, तो यह नाइन्टी नाइन एक्स की पावर नाइन्टी एट, नाइन्टी नाइन में से वन अगर सेपरेट करोगे तो कितना आया नाइन्टी एट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। जैसे आपको दे रखा है एक्स की पावर ट्वेंटी थ्री, आपको क्या दे रखा है एक्स की पावर, तो d y by d x of x की पावर ट्वेंटी थ्री। अब आपको n की वैल्यू यहाँ कितनी दे रखी है ट्वेंटी थ्री दे रखी है, तो n x की power n minus one, n x की power n minus one, n, yes और not, x n minus one, twenty three minus one. बस आपको ये डायरेक्ट याद रखना है, बाकी बहुत इजी है। अगर ये डायरेक्ट याद रखोगे तो बहुत इजी है। ट्वेंटी थ्री और x की पावर ट्वेंटी टू। जैसे आपको नेक्स्ट दे रखा है d y by d x of x की power one upon ninety nine, d y by d x x की power one upon ninety nine. इसको आप कैसे करोगे, ध्यान से देखिए। आपको क्या दे रखा है d y by d x, solution fourth का किस प्रकार होगा, देखिए आपको क्या दे रखा है d y by d x आपको कैलकुलेट करना वन अपॉन एक्स की पावर नाइन्टी नाइन का, ये आपको d y by d x calculate करना है, डिफ्रेंशिएशन कैलकुलेट करना है, इसका डेरिवेटिव कैलकुलेट करना है। तो किस प्रकार करोगे, d y by d x वन अपॉन एक्स की पावर नाइन्टी नाइन तो आपको दे रखा है। क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ d y by d x of x की पावर माइनस नाइन्टी नाइन। समझ गए होंगे आप कैसे लिखा। यहाँ वन अपॉन एक्स की पावर नाइन्टी नाइन है, क्या मैं पावर ऊपर लेके जाऊंगा, ये ये ऊपर लेके गया मैं तो यहाँ प्लस की थी, ऊपर आके माइनस की होगी डेफिनेटली, यस और not. X की power minus minus ninety nine, x की पावर माइनस नाइन्टी नाइन और आपको यहाँ n की वैल्यू दिख रही होगी x की पावर n, x की पावर n, और यहाँ आपका n कितना दे रखा है माइनस नाइन्टी नाइन, n की वैल्यू कितनी है माइनस नाइन्टी नाइन। तो मैं क्या लिखूंगा बोलो, n, n की value minus ninety nine, yes और not, n की वैल्यू कितनी माइनस नाइन्टी नाइन, x की पावर n minus one और n कितना minus ninety nine, minus ninety nine और minus one, minus nineteen minus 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 is plus, तो ये आया आपका माइनस नाइन्टी नाइन एक्स और x की power minus hundred, yes और नॉट. जैसे ही आप पावर नीचे लेके जाओगे तो ये आया नाइन माइनस नाइन्टी नाइन और इसको मैं नीचे ले लेके गया तो x की पावर कितनी आई वन हंड्रेड। या फिर आप ये भी सही है, आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो minus minus ninety nine into x की पावर माइनस हंड्रेड, ये भी सही है। और अगर आप पावर नीचे लेके जाओ तो minus ninety nine upon x की पावर हंड्रेड, यस और नॉट. इसके बाद में एक आध एग्जाम्पल और लेते हैं ताकि आपके ये कंसेप्ट है जो पूरी तरह से क्या हो जाए, क्लियर हो जाए। और आपको अगर ये वीडियो समझ में आए, अगर ये आपको वीडियो समझ में आए तो लाइक का बटन ज़रूर दबाइएगा ताकि हमें भी पता चले कि आपके ये समझ में आया। और इससे रिलेटेड अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। और आप इस चैप्टर का अगर शॉर्ट में रिवीजन करना चाहते हो लिमिट या फिर डेरिवेटिव का, तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी पी डी एफ मिल जाएगी, जहां से आप क्या है कि शॉर्ट में रिवीजन कर सकते हो। और हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और जैसे जो भी आपके जो नए स्टूडेंट है जिनको इसके बारे में पता नहीं है, जो लोग हमसे जुड़े हुए हैं और जो लोग हमसे नहीं जुड़े हुए हैं उनको आप एफ बी और व्हाट्सएप पे ज़रूर शेयर कीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं एक दो इससे रिलेटेड। जैसे आपको दे रखा है d y by d x, आपको कैलकुलेट करना है वन अपॉन एक्स की पावर एक हज़ार वन थाउजेंड, कितना दे रखा है d y by d x of one upon x की पावर वन थाउजेंड, ये कैलकुलेट करना है। तो क्या है आपको कैसे करोगे, क्या मैं इसको ऐसे लिख दूं d y by d x of x की पावर माइनस वन थाउजेंड। आप समझ गए होंगे कैसे कि ये पावर आपको यहाँ प्लस में दे रखी है, मैं ऊपर लेके आया तो कितना हुआ, यहाँ प्लस की ऊपर आके डेफिनेटली किसकी हो जाएगी, माइनस की हो जाएगी। तो आपके पास n की वैल्यू आपको दिख रही होगी कितनी देर की है, माइनस वन थाउजेंड। कितना देर का है, माइनस वन थाउजेंड। चाहे आपको कितनी देर वैल्यू दे दो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, फॉर्मूला यही रहेगा, तो घबराने वाली बात नहीं है। आपको क्या करना है, एन एक्स की पावर एन माइनस वन, क्या करना है, एन एक्स की पावर एन माइनस वन, और एन आपको कितना दे दे रखा है, माइनस वन थाउजेंड, यस और नॉट, और एक्स की पावर माइनस वन थाउजेंड, और वन थाउजेंड क्यों, क्योंकि एन की वैल्यू कितनी है, माइनस वन थाउजेंड, और minus one, n minus one करते हैं तो ये आया आपका माइनस वन थाउजेंड और x की power minus one thousand one, और इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो minus one thousand upon x की पावर वन थाउजेंड वन। ये पावर यहाँ माइनस में थी, मैं नीचे लेके गया तो किसकी हो जाएगी, प्लस की हो जाएगी। और एग्जाम्पल कर लेते हैं, जैसे आपको दे रखा है d y by d x of x की power ninety, sorry d y by d x x की पावर एक्स की पावर फिफ्टी फाइव, ये कैलकुलेट करना है आपको, ठीक है। तो ये क्या लिखोगे आप, बोले हाँ सर हमें तो पता है एन एक्स की पावर एन माइनस वन होता है, तो एन एन की वैल्यू दे रखी है फिफ्टी फाइव, यस और नो, एन की वैल्यू कितनी दे रखी है फिफ्टी फाइव, और एन इंटू एक्स की पावर एन माइनस वन, क्या करते हैं इंटू एक्स की पावर एन माइनस वन, तो यहाँ क्या आया एन कितना फिफ्टी फाइव और माइनस वन माइनस वन, तो ये आया आपका फिफ्टी फाइव और एक्स की power fifty five minus one किया तो कितना आया फिफ्टी फोर, यस और नोट। जैसे आपको दे रखा है d y by d x of x की पावर ट्रिपल फाइव, क्या दे रखा है d y by d x of x की पावर ट्रिपल फाइव, आपको ये कैलकुलेट करना है। तो क्या लिखोगे एन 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 की वैल्यू कितनी ट्रिपल फाइव, तो यह आया ट्रिपल फाइव एक्स की power n minus one, x की पावर एन माइनस वन, तो एक्स की पावर ट्रिपल फाइव और माइनस वन, यस और नोट, तो ये कितना आया ट्रिपल फाइव एक्स और एक्स की पावर एक्स की power five hundred five hundred fifty four, ये आया। नेक्स्ट लेक्चर में हम डेरिवेटिव की प्रॉपर्टी के बारे में डिस्कस करेंगे। डेरिवेटिव की प्रॉपर्टी, इसमें हम फंडामेंटल रूल पढ़ेंगे, इसके बाद में हम प्रोडक्ट रूल पढ़ेंगे, इसके बाद में हम डिवीजन रूल पढ़ेंगे, और उसके बाद में हम उसके साथ साथ इनसे रिलेटेड हम एग्जाम्पल भी करेंगे। Thank you very much.